गुण मार्ने आलाफ्यू तो आज की किलास दो रहेगी कल की गिलास में क्या देखा था गुलन फल में इकाई का उंक ग्यात करना तो आज क्या देखेंगे घात में इकाई का अंग ग्याद करना है ना कि घातों में इकाई का अंग कैसे ग्याद करते हैं तो जैसे एक क्विश्चन है तो जैसे नार्मन कुष्चन लेड़ा है जैसे आपनों कि समझने आजाए तो पहला कुष्चन मानीची जैसे मानी ले लिए है साथ की घात तीन है ना साथ की घात तीन या नो की घात तीन नहीं घात दिया गया है सब्सक्राइबा जर चलेगें मतलब जब्यों सब्सक्राइब आतर लगार जरड़ा संब जर्यक्राइब करने हैं तो जोस्त तीन दिन खेरा तैने लिए टो घृटर चाहर्ड़ा चाहर एफ जास है उन्चास उसके बाद 49 सकते थ्री फोर थ्री यह न यह तो होगा तो 349 तो क्या पुछाएं घात्मी इकाई का अंक तो में 21 मतलब है न इन दोनों से मतलब नहीं है वह तो मतलब एक से इकाई इसे इकाई क्या हमारा तीन यह क्या हो जाएगा हमारा अंसर समझ गये न इतना यह तो भी हमाली चोटी घात है जैसे है इसको नव गुड़े नव बेसिक जानकारी है आसा करते हैं कि आप लोग सुझ में आ रहा हो तो कितनी बार लिखागा है नव गुड़े नव गुड़े नव गुड़े नव गुड़े नव ननव चैसी फिर रही इक नव चैसी गुड़े नव ऐसे कर लों कर बुच्छाथा क्या सी बराबर 729 तिसमी का इकांग क्या आया ना है अब आगे देखते हैं कि पीश्चन को अलग प्रकार से लेते हैं मालों बड़ी घात है इती छोटी घात है ना कुड़ा करके क्या करते हैं निकाल लेंगे हम काई हैं माल लेजिए अगर दी दिया जाए इस जैसे क्यूस्चन में देदिया जाए तो कि घात जाओदा कैना कि जाओदा अब तो यहां पे तो क्या था चुटी घात है तो माशाने से क्या करें का लिए माल लो बड़ी घात ही ती रही हो तो कैसे है राट करेंगे दिश्वर चौदा में का अंक क्या होगा का अंक क्या होगा तो दो की घात चाउदा नब दो को क्या लिखेंगे चाउदा बाल लिखेंगे अच्छा ठीक लिखेंगे देगरे माल लोगे छोटा है जीसे तो गात चाउदा तो गुरे दो गुरे दो गुरे दो गुरे दो गुरे दो क्या नहींच डाउड से तरव और नौ दस घ्याएरग में ज़ुदा है तो हमने क्या कर लिया इसको चौदा बार लिख लिया है ना अब क्या करेंगे अब इसमी पैसी देखेंगे काई कांग ग्याद करना है थोड़ा तो भाई लंबा हो गया कुछ नहीं करना है प्रस थोड़ा सा है ना तुमाग लगाना है जैसे तो दूना चार दूना आर दूना शोला दूना बत्तिस है ना इस तो इस तरह से हमें दिक्कत हो जाएगी तो हम क्या करेंगे तो इसमी लियम लगाएंगे चार सबसे पहले क्या करेंगे दू दूना चार दूना आर दूना सोला दूना बत्तिस है ना दिखो हम चार पार के बाद फिर यहाँ पर पढ़ेंगे दू दूना चार दूना आर दूना सोला दूना बत्तिस है फिर चार अंग के बाद क्या आ रहा है एका एका अंग क्या आ रहा है 2 न एक लेका न दो चाल टुना शोला दुना वनम तैसे-थहर शार के बाद चाल क्यों है क्या लेका 20-0 युज़्य आरा है 22 जो आ रहा है फीर इसमीं दो 3, 4, 2, 2, 2, 4, 2, 8, 2, 16, 22, 31, 34, 32, 3, 4 have a b 32 है ना तो कितनी बार लिखा गया है 14 बार लिखा गया है एक दो तीन चार पांट छे साथ तार नो दस ब्यारा बारा तेरा चौद्या हो अब 32 आ गया है फिर क्यों क्या करेंगे कांट करेंगे आप देखेंगे तो बत इक आएंग क्या आया दो तो आया ना तो हमें दो से ही गुडा करते चलना है दो दुना चार दुना दुना शोला दुना 32 थिक 32 आ गया है दुना खिक चलना अब हर चार दुना आठ दुना शोला दुना 32 थिस कितना आया फिर 32 आया जबिकांगे आया दुन छीके ना अब यहां पर देखें देली तो बत्तिस आ गया ला। छे ना इकार यह क्या है फिर दो है दो दुना चार दुना आट दुना स्वाला दुना दुना थीज क्या करेंगे दो दो बचा लाश्ट में क्या बचा है इस दो बचा इस दो का बर क्या होगा चार है num 2 दोना चार दोना आठ दूना 16 दुना 32 दो आया लाश्ट में कितना आ रहा है दो अब दो आया तो क्या करेंगे कि दो कावर क्या होता है चार मतलब हम समझ सकते हैं अगर कोई भी खात में कोई भी संख्या हो यह बढ़ी गहात हो हर एक चौथा अंक के बाद कि आएगा वही संख्या ईगी असा नहीं कि यहां पर 32 जुच मतलब हर एक चौथी के बाद किया आयेगा वही अंक जो चौथी बार के बाद आया है वही यहन क्या है हार एक चूथी के बाद इकाई का अंग आता रहेगा है ना घातें चाहे इतनी भी बड़ी लेगी समझ मैं यहीं बाद किसी तरह हम क्या कर लेते हैं एक और सवाल ले लेते हैं अगला कुश्चिन हमा रहा है पचीस तिरासी की घाद अठतर में इकाई का अंग आप देखेंगे इकाई का अंग तो हमें तरहा है तरह करें नुर्ण है हमारी तरह हम इकाई इससे हमें अप्neक ना गया है पूच गया है अब यह आपने पिछली सवाल में क्या देखा है हर एक चव्ति की बात क्या रहा है वही अंका रहा है तो हम क्या किए है तो हम क्या कर लेंगे इसमें है अठाक्तर में क्या कर देंगे चार से भाग दे देंगे चार से भाग दे देंगे गी है ना चार से भाग देंगे गी जहां रहा है तो चार से भाग करने पर तो भाई काटेंगे इसको, चार बचा कितना, तीन, कितना बचा, कितना हुआ, तीन बचा, कितना हुआ, अब जो यह सेश फल आया, इसको क्या करेंगे तीन की घ़ाद पर लगा देंगे क्याल क्या इक पूचा गयाँ अब सेसवल इतना बचा है कटने के बाद pronounce क्या करने ऐना क्या करने क्या चार से भाग देंगे चार कहां से आयाई क्यूबकि हर एक कितनी भी घात supply ऌने होज के बाद 11 का अंग क्या होता है कि चैन्ज होता रहता है लेकिन कितने के बाद तो यह क्या निदिक मोड़ता रहे लगीन 4 कंग से देञा थे रहे तो 14 बाद क्या होता है सेस्फल में कर लेंगे को कितना गएन तो इस तरह से कितनी भी बड़ी घात हूं इस मत ज 맞는 लास्ट वाले में हातें बड़ी हैं तो क्या की चार से क्या कर लेंगे इसको भाग दे देंगे तो अगले क्लास में हम कुछ है ना इसी थोड़ा सब्हेतर प्रियास करने गरें कि कुछ नए प्रफ में कराएंगे तो थन्द बात एडियों को लाइक ने सुस्क्राइब कीजिए